जहें दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग अध्यन करेंगे क्लास 10 में जो हम लोग राजी प्रकाशन से हम लोग बुक से अध्यन कर रहते हैं हम उचाई और दूरी height and distance इसमें हम लोग अध्यन कर रहते हैं इसमें हम लोग completely exercise को खतम कर लिया है आज की इस वीडियो में हम लोगोंने mcq हम लोगों करने हैं mcq करेंगे इनने बहुब इकल्पी प्रिश्ण करेंगे यह यह ngh included आपको बदेखा दे कि से करेंगे आप लोगों को अच्छे से अध्यन करवा देंगे आप लोग जानते भी हो अगर लगा तर कंटिनु को वीडियो को देखते आ रहे हो 9.1 से एक छड की लंबाई उसकी च्छाया से अनुपात एक अनुपात अंडरूट 3 है तो सूर का उन्यन कोड ग्याद कीजिए सबसे पहले आपको उन्यन कोड की बात बता दें आप लोग जानते हो फिर भी बता रहे हैं उन्यन कोड जिसको हम लोग इस प्रकार से देखेंगे नीचे से देखेंगे ऊपर देखेंगे इस प्रकार से कोड को हम लोग उन्यन कोड करेंगे यह A है यह B है और यह C है यह ल करोगे तो आप लोग कहोगे तिर्भुज A B C में या तिर्भुज A C B में तिर्भुज A C B में A C B में लंबटे आधा 10 का तो 10 थीटा बराबर एक बटे अंडर रूट 3 ये 10 30 कमान है तो 10 थीटा बराबर 10 30 तो 10 से 10 कैंसिल तो थीटा बराबर आपके पास 30 अंस हाँ option कौन सा सही है अपको option A सही है अपका कौन सा option सही है A option सही है ठीक जिसे दूसरा question दूसरे question में है एक मीनार एक मीनार की जमीन पर चाया की लंबाई उसकी उचाई के बराबर तो बशूर का उन्यान कोड़ के चाया जो है उसके उचाई के बराबर है तो समझना जैसे हमारे पास मीनार की बाद की जा रही है तो यह हो गया हमारे पास A, B और C इसकी जो च्छाया की लंबाई है मालों उचाई H है और च्छाया भी फिर क्या होगी H योगी च्छाया और उचाई दोनों बराबर है और यहाँ पर कोड इनका कहिना ग्याद केजिए तो हम लोग कहें के तिरभूज A, C, B में A, C, B में लंब बटे हाधाई 10 कही होता है तो 10 THETA बराबर H बटे H Cancell होकर 1 तो 10 THETA बराबर अब यह किस का मान है? 10 45 का मान है? एक जो है 10 45 का मान है तो हम लोग कहेंगे 10 45 10 सी 10 Cancell तो हम लोग कहोगे कि THETA बराबर हमारे पास 45 अंस कौन सा ओफ्षन? B ओफ्षन आपके पास सही है ठीक अब कोशन नमबर तीसरा तीसरे में है नदी के आहर पार बना एक पुल सरल रेखी मार का अकार का है यह नदी की चौडाई के साथ 7 अंस का कोड बनाता है यह पुल की लंबाई 100 मेटर है तो नदी की चौडाई ग्याद कीजिए देखो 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 कोशन नमबर 3 एक नदी और एक पुल की बात की जा रही है इसमें हाँ तो यह जाएगा A, यह B और यह C हाँ तो क्या है इसमें इसमें यह है की कोड तो है साटन्स यह हमारे पास इसकी चौडाई एक्स मेटर माल लो और लंबाई जो है यह 100 मेटर है ठीक अब देखो यहाँ प्राबल लिखो के तिरभूज A, B, C में यह चौडाई तो नदी की जो चौडाई है वो हम लोगों ने माल लिया एक्स मेटर नदी की चौडाई क्या होगा हमारे पास एक्स मेटर ठीक है और यह तो हमारे पास सो मेटर तिरभूज अब यहाँ पर कौडाई एक बटे दू एक बटे दू बetry बराबर एक बटे दो बराबर यक्स बटे सो और यहाँ पर यह हो जाएगा दो एकम दो दो पचास हम सो यानि यह हो जाएगा मारे पास यक्स बराबर पचास मीटर तो कौन सॉप्षन सही हो जाएगा मारे पास पहला अप्षन सही हो जाएगा मारे पास मेनार से थीस मीटर की दूरी पर इस्तीद एक बिंद। 1 मेनार के शिखर खुट 30 स्य को मेनार की ऊचाई है सबसे पहले यहां पर इस परकार से आप लोग की चित्र बना लोगे जो की है A, B, C इन का कहना है कि a 20 मीटर की तूरी पर तो इसे कहेंगे तिरभूज A, B, C में 10, 30 लम बटे आधार तो H बटे 30 10, 30 कमान 1 बटे अंडर रूट 3 और H बटे 30 30 को उपर पहुझा दो तो H बरावर 30 बटे अंडर रूट 3 अंडर रूट की कोई भी संख्या हो उपर निचे गुणा क्या करो तो यह हो जाएगा 30 अंडर रूट 3 बटे 3 काटो तो यह हो जाएगा 10 तो यह बरावर 10 अंडर रूट 3 कौन सौ उप्शन सही है हमारे पास तो चाओ ठीका B पार्ट सही है 10 अंडर रूट 3 मीटर तो मारे पास कौन सौ उप्शन सही है 10 अंडरूड 3 मीटर B पार्ट हमारे पास सही है तो कोशन नमबर 5 को देखो एक पतंग जमीन के तल से 75 मीटर की उचाई पर उड़ रही है यह 26-70 पर कोट पर जुकी है डोरी से बंदी है डोरी की लंबाई गात कीजिए दो कोशन नमबर 5 देसे माल लो कि इस परकार से जब भी हम पतंग को उड़ाएंगे तो यह पतंग की डोरी होगे इस परकार से तो यह A यह B और यह C डोरी की लंबाई तो माल लिए डोरी की लंबाई जो है 8 मीटर ठिक डोरी की लंबाई जो है 8 मीटर और एक पतंक जमीन के तल से 55 मिटर को उचाई पर उड़ रही है तो उचाई जो है हमारे पास 55 मिटर ठिक, 55 मिटर उचाई पर उड़ रही है यह 36 साट अंस पर कौण पर जुकी हुई है तो यह कितने अंस पर कौण पर जुकी हुई है साट अंस के कोड़ पर जुकी हुई है डोरी की लंबाई, तो माल ले डोरी की लंबाई हम लोगों ने है एच मीटर यहाँ पर लगा देंगे तिर्भूज एबी सी में तिर्भूज एबी सी में अब यह होता है हमारे पास काण बटे ळहुँआ Bluetooth जुद नहीं होता है अंडरूड 3 बटे 2 बराबर पचेट्र बटे एच तो यहाँ पर याच को पनुचा दो उपर तो याच बराबर हमारे पास काण जाह का पचेट्र इंटू बटे अंडरूड 3 कोई भी संख्या अंडरूड के संख्या हो तो उपन निचे गुणा करते हैं हम लोग तो यह जाएगा 75 इंटु 2 इंटु 2 इंटु अंडरूड 3 बटे 3 15 पन्दा पन्दा 75 और 15 तो यह बराबर हम लोग कहेंगे 30 अंडरूड 3 मीटर तो कौन्स ओप्शन हमारे पास कोईशन नमबर 5 तो देखो एक चीज़ाओ धनक ना कि ओप्शन नमबर हमारे पास इसमें तो अप्शन ही नहीं है तो यहां पर मिस्टेक है 25 या 75 अब पन्दा पन्दा 75 तो यह हो जाएगा हमारे पास 50 आप देखो जुराख कौनस ओप्शन है आप देखो बी पार्ट ओप्शन सही है बी पार्ट तो 50 अंडरूड 3 मीटर तो कौनसा ओप्शन हमारे पास सही है हमारे पास b पार अप्शन जो है सही है Question number 6, यानि आखरी, ठीक है, जमीन पर एक बिंदू P से मिनार की शिकर का union code alpha है, union code alpha है, देखो, जमीन के एक बिंदू P पर, ठीक, इस परकार से A, B, C, ऐसे है क्या, जमीन पर एक बिंदू P से, जमीन की शिकर का union code alpha है, तो union code alpha है, यावब P माल लो, union code alpha है, मिनार के पाद की और D दूरी चलने पर, यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है, यह D दूरी है, मिनार का union code बीटा हो जाता है, तब, एक चीज़ है दगना, कि इसका union code कितना और D दूरी चलने पर, जब D दूरी चलेंगे, तब इसका union code है, ये क्या हो जाता है बीटा इनका union code बीटा हो जाता है तब अब अलफा और बीटा अलफा और वीटा में कौन अधिक है अब ध्यां जकना जो रेखा जादा जुकेगी उसका कोड़ कम है इधर की वर इस चितर को आपको आई से बना के दिखाते हैं को इस चित्र को ऐसे है तो समझना और ऐसे है यह जाना जुकी हुई है इसका मतलब यह अलफा और यह बीटा हा तो यह kod कम है इस kod से यानि हम लोग कहेंगे जो हमारे पास alpha है वो beta से कम है beta अधिक है as vezes theta की अधिक है तो beta हमारे पास 60 का ही है तो कौन शेरस हो जाएगा हमारे पास A सही हो जाएगा ठीक है A सही हो जाएगा तो इस प्रकार से हम लोगों ने जो हमारा MCQ है उसको भी हम लोगों ने completely खतम कर लिया है अब हम लोग मिलेंगे किस में बिवित में है हाँ बिवित में है ठेके तो तब तक लिए जय हैं जय वारत लोग स्वास्त रहिए मस्त रहिए और हारक एकसर में इस प्रकार से मिलते रहिए टेके स्क्रीन शॉट